के अंदर हम इतने सारे रासायनिक खादों का इस्तेमाल करते हैं, परंतु उस अनुपात में अपने को फसल से उत्पादन नहीं मिल पाता है, क्योंकि किसान साथियों इसमें से कुछ पोषक तत्व तो जो फसल है वो ग्रहण कर लेती है, परंतु कुछ पोषक तत्व है इनमोबिलाइज होते हैं, मतलब जो कि भूमि में जाकर स्थिर हो जाते हैं, पौधा ग्रहण नहीं कर पाता है। परंतु अगर इसको हम मोबिलाइज कर दें तो भूमि के अंदर अपने को इतने सारे रासायनिक खादों के इस्तेमाल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नमस्कार किसान साथियों, अपने यहाँ पर फसल हो चाहे पौधे हो, उसके अंदर अच्छा विकास हो, अच्छी ग्रोथ हो, इसी के साथ उसके अंदर अच्छे फूल आए, अच्छा प्रोडक्शन अपने को देखने को मिले, अच्छा उत्पादन अपने को देखने को मिले, ये सब संभव हो पाता है जड़ों के अच्छे विकास से। अगर जड़ें अपने यहाँ फसल के अंदर फल फूल रही हैं तो अपने को फसल के अंदर अच्छा उत्पादन देखने को मिलेगा। और जड़ों का विकास बहुत सारी परिस्थितियों पर निर्भर रहता है, या तो इन्वायरमेंट पर, अगर पर्यावरण सूटेबल है फसल के लिए तो जड़ों का विकास बहुत ही अच्छा हो पाता है, परंतु अगर पर्यावरण सूटेबल नहीं है तो जड़ों का विकास कम हो पाएगा। इसी के साथ अगर आपने रासायनिक खादों का इस्तेमाल ज़्यादा कर लिया है और जो भूमि के अंदर जो बैक्टीरिया की एक्टिविटी होती है वो कम हो रही है तो जड़ों का विकास कम होगा। इसी के साथ भूमि का पीएच लेवल है वो कम या ज़्यादा है तो उस समय भी जड़ों का विकास कम होगा। इसी के साथ अपनी भूमि के अंदर अगर कार्बनिक जो लवण होते हैं, कार्बनिक अणु होते हैं, उसकी मात्रा अगर कम हो गई है तो भी जड़ों का विकास कम हो पाएगा। तो किसान साथियों, आज अपन बात करेंगे कि अपने यहाँ पर फसल के अंदर जड़ों का विकास किस प्रकार से बढ़ाया जा सकता है। आजकल मार्केट के अंदर ह्यूमिक एसिड का काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है। बहुत से किसान साथियों ने ह्यूमिक एसिड का इस्तेमाल किया भी है और उन्हें अच्छे परिणाम देखने को मिले हैं। तो आज अपन बात करेंगे ह्यूमिक एसिड के बारे में कि ह्यूमिक एसिड क्या है और किसान साथी इसको किस प्रकार से अपने खेतों में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर किसान साथी अपने यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं तो उन्हें क्या क्या बेनिफिट देखने को मिलता है, कौन कौन सी फसलों में इस्तेमाल कर सकते हैं, कितनी मात्रा उनको लेनी है अपनी फसलों के अंदर। इसी के साथ किसानों का सवाल ये भी होता है क्या हम ह्यूमिक एसिड का स्प्रे निकाल सकते हैं या फिर इसका इस्तेमाल सिर्फ भूमि के अंदर या सोइल के अंदर ही किया जाए। तो इसके बारे में अपन बात करते हैं। बात करने से पहले किसान साथियों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर इसी के अलावा अन्य कोई क्यूरी है, अन्य कोई आप स्पेशल टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। तो साथियों शुरू करते हैं ह्यूमिक एसिड के बारे में कि ह्यूमिक एसिड क्या है। साथियों जो ह्यूमिक एसिड होता है इसको अपन एक प्राकृतिक पदार्थ मान सकते हैं जो कि अपने यहाँ पर पहाड़ों के अंदर जो नेचुरल फर्मेंटेशन की प्रक्रिया चलती रहती है उसके द्वारा इसको प्राप्त किया जाता है। इसी के साथ
Humic acid animal fertilizer, vegetable fertilizer व मिनरल्स का मिक्सचर होता है, जो फसलों के अंदर क्लोरोफिल निर्माण में मदद करता है, जिससे फसलें हरी भरी रहती है। फसलों के अंदर जड़, तना, फलों का विकास अच्छा हो पाता है। इसी के साथ पोषक तत्व की कमी को पूरा करता है, मिट्टी की उत्पादकता को बढ़ाता है।
भूमि सुधार में मदद करता है, मिट्टी की पीएच को मेंटेन करता है। मतलब अगर पीएच गड़बड़ा गई है ज़्यादा रासायनिक खादों के इस्तेमाल से, ज़्यादा इन्वायरमेंट में चेंज की वजह से, तो आपकी जो मिट्टी की पीएच है उसको सुधारेगा, उसको मेंटेन करेगा। साथ ही अगर आपके यहाँ पर फसलों का जो सीड है वो जर्मिनेट नहीं हो रहा है तो उसके सीड की जर्मिनेशन, उसके अंकुरण में मदद करेगा। इसी के साथ आपके यहाँ पर वाइट रूट डेवलपमेंट करेगा, मतलब आपके पौधे के अंदर जो पोषक तत्व ग्रहण करने वाली सफ़ेद जड़ें होती है उनका विकास करेगा, जिससे पौधा ज़्यादा पोषक तत्व ग्रहण कर पाएगा और फसलों का विकास ज़्यादा हो पाएगा, ज़्यादा उत्पादन अपने को मिल पाएगा। अगर फसलों की बात करें कौन-कौन सी फसलों में ह्यूमिक एसिड का इस्तेमाल किया जा सकता है, तो किसान साथियों ह्यूमिक एसिड का इस्तेमाल सभी प्रकार की फसलों में किया जा सकता है। आप इसका इस्तेमाल अपने यहाँ पर अनाज वर्गीय फसलें हैं उनमें कर सकते हैं। इसी के साथ अपने यहाँ पर जो सब्जी वर्गीय फसलें हैं उनमें कर सकते हैं। अगर आप अपने यहाँ पर बागवानी करते हैं तो बागवानी में भी ह्यूमिक एसिड का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको बहुत ही अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा, क्योंकि जो ह्यूमिक एसिड है वो पोषक तत्वों की कमी को पूरा करता है। जो भूमि के अंदर इनमोबिलाइज पोषक तत्व पड़े हैं, न्यूट्रिएंट पड़े हैं, उनको मोबिलाइज करके पौधों के लिए उपलब्ध करवाता है। अगर बात करें इसकी डोज की, परफेक्ट डोज क्या रहने वाली है ह्यूमिक एसिड की, किसान साथियों ह्यूमिक एसिड अगर आप अपने यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं तो मोस्टली आप 250 से लेकर 500 एम एल प्रति एकड़ अपने यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप अपने यहाँ पर ड्रिप या जो फुहारा सिंचाई होती है उसमें इस्तेमाल कर रहे हैं तो अपने यहाँ पर इसकी डोज को आप बढ़ा भी सकते हैं। किसान साथियों अब बात करते हैं अगर आप इसका इस्तेमाल अपनी फसलों में करते हैं तो कब कर सकते हैं। अगर आप अपना अपने यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं तो अपनी फसलों के अंदर दूसरा या तीसरा आप फर्टिगेशन कर रहे हैं, मतलब खाद डाल रहे हैं दूसरी व तीसरी, तो उस समय इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ अपने यहाँ पर फसलों की जो बढ़वार हो रही है उस समय इस्तेमाल कर सकते हैं। फसलों के अंदर फ्लावरिंग जो स्टेज आती है, फूल आते हैं उस समय या उससे पहले कर सकते हैं, जिससे आपके जो फल व फूल होंगे वो हेल्दी होंगे। उनमें जो फूल झड़ने की अपने यहाँ पर मोस्टली समस्या देखने को मिलती है, वो फूल झड़ने की समस्या देखने को मिल नहीं मिलेगी। इसी के साथ जो फलों की साइज़ है वो अपने को अच्छी देखने को मिलेगी, दानों की साइज़ अच्छी देखने को मिलेगी, उनकी क्वालिटी अच्छी देखने को मिलेगी, तो उत्पादन भी बढ़ेगी और उत्पाद की गुणवत्ता भी अपने यहाँ पर ह्यूमिक एसिड के इस्तेमाल से बढ़ेगी। अब बात करते हैं कि अगर आप अपने यहाँ पर ह्यूमिक एसिड का इस्तेमाल कर रहे हैं तो कौन-कौन से खादों के साथ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। किसान साथियों ह्यूमिक एसिड का इस्तेमाल आप सभी प्रकार के जो एन पी के आते हैं, जो अपने यहाँ पर चिलेटेड फॉर्म में जो एक एक या दो दो किलो की पैकिंग में आते हैं, तो उनके साथ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ अन्य जो भी आप खाद यूज करते हैं, चाहे यूरिया इस्तेमाल करो, चाहे डी ए पी इस्तेमाल करो, या अन्य कोई आप माइक्रो न्यूट्रिएंट इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उनके साथ भी ह्यूमिक एसिड का इस्तेमाल कर सकते हैं।
किसान साथियों, ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। हमारे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपकी कोई क्यूरी है, कोई अन्य वीडियो आप किसी स्पेसिफिक टॉपिक पर चाहते हैं तो हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। धन्यवाद साथियों।